साथियों नमस्कार, मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा, हमारे चैनल Gyan And knowledge की शाखा मंथन में आप सबका स्वागत है, वेलकम है, अभिनंदन है, सुस्वागतम। मेरा छोटा सा परिचय ये है कि मैं रिटायर्ड पुलिस वाला हूँ और परम सौभाग्य ये प्राप्त हुआ है कि मैंने अपने सर्विस के तीन चार साल उस विशेष परिसर में जहाँ प्रभु श्री राम जी की जन्मस्थली है वहाँ पर, और जो प्रभु श्री राम जी का गर्भगृह था, जो पांडाल जिसको कहा जाता है, मतलब मूल जो जन्मस्थली है, वहाँ पर मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ ढाई दिन, तीन चार साल में सिर्फ ढाई दिन का ही मौका मिला, क्योंकि सब लोग वहाँ पर बड़े, जो इसकी ड्यूटी लग जाती थी वो हटता ही नहीं था, उसको असीम आनंद प्राप्त होता था। तो चलिए, हमको ढाई दिन का ही आनंद प्राप्त हुआ वास्तव में। और देखिए भाई, मैं किसी राजनीतिक पार्टी से ना तो मेरा कोई संबंध है, ना किसी मेरे संगठन से संबंध है, ना ही मेरा कोई, मैं पत्रकार भी नहीं हूँ। मैं तो बस एक अपना अनुभव जो है शेयर कर देता हूँ इस ब्लॉग के माध्यम से। हाँ, एक बात अवश्य है कि मुझे इतिहास से या ऐतिहासिक घटनाओं से कुछ विशेष लगाव रहा है, तो वो भी इसमें मैं अपना उसका प्रभाव भी डालने का प्रयास करता हूँ। और हमारे चैनल में या हमारे जो विश्लेषण होता है या विवेचना, उसमें आपको एकदम नई चीज़ मिलेगी। कोई ऐसा नहीं कि कोई आपको किसी की नकल मिले, यथार्थ चिंतन, यथार्थ मंथन मिलेगा। अच्छा, हमारा देश वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र हुआ, फिर यहाँ पर सरकारें बनी। सरकारों के पहले भी यदि आप देखें, भारत के स्वतंत्र होने के पहले भी भाई अयोध्या का एक बहुत महान इतिहास रहा ही है, और ये तो सप्तनगरी में शामिल है। चलिए, पहले तो भाई पराधीन थे और एक काफ़ी लंबे समय तक पराधीन रहे, और उस समय अयोध्या की दुर्दशा हुई, तब तो कोई बात नहीं, वो तो खैर भाई अधिकार ही नहीं था, पूरे सारे भारतीयों की ही दुर्दशा हो रही थी, उसमें भाई सभी नागरिक शामिल थे भारत जो भूमंडल में रहते हैं। लेकिन स्वतंत्रता के बाद भी क्या अयोध्या पर जो उत्तरदायी संस्थाएं, उत्तरदायी सरकार, उत्तरदायी लोग थे, तो क्या उन्होंने अयोध्या के विकास के लिए कुछ कार्य किए? जरा उसका पहले आप चित्रण देख लें, फिर आज की वर्तमान स्थिति पर भी आप मंथन करें। देखिए, मैंने अयोध्या जी के कुछ आपको चित्र दिखाए जो वास्तव में मूल अयोध्या है, तो आपको ऐसा लग रहा होगा जैसे जर्जर हो, जैसे यहाँ भूतों का डेरा हो, या आ, मतलब एक तरह से भग्नावशेष की बस्ती हो। ये तो आपको स्थायी स्थिति दिख रही है, और वैसे क्या दिख रहा है? एक भय, आक्रांत और भयानक स्थिति अयोध्या की हमेशा चित्रित की गई।
और हमारी समझ से अयोध्या के विकास पर किसी ने गंभीरता से ध्यान ही नहीं दिया। अब भाई अभी विगत पाँच छः दस साल से की स्थिति अलग है। देखिए, मैं इससे जो अब मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा कि नहीं तो फिर राजनीतिक विषय हो जाएगा। उससे पहले कि मैंने आपको स्थिति बता दी, क्योंकि मैं, मैंने वहाँ उनको बहुत अच्छी तरह से अनुभूति किया है। और क्योंकि जब मेरी पोस्टिंग हुई तो मैंने अपने कुछ मिलने वाले जो हमारे दोस्त थे, हमारे रिश्तेदार थे, उनको भी बुलाया। तो उन्होंने अयोध्या जी की जो स्थिति देखी थी, जो नाम सुना था उससे तो बहुत आनंद के साथ वो आए थे, लेकिन जब उन्होंने अयोध्या की स्थिति देखी थी तो उन्होंने बहुत उनको दुख हुआ था और कष्ट हुआ था कि बताइए क्या स्थिति बना रखी है अयोध्या की। अब देखिए, कुछ मुझे क्लिप प्राप्त हुई हैं वर्तमान की। उन वर्तमान में भी देखिए कि वास्तव में अयोध्या क्या था और क्या हो गया। सबसे पहले तो मैं आपको वो दिखा रहा हूँ जो जिस जो परिवर्तन हुआ है, और परिवर्तन अगर आपको अच्छा लगे तो फिर हम अपनी प्रतिक्रिया भी दीजिए।
देखिए, अयोध्या किस बात की घोतक है? अयोध्या एक सोच की ही घोतक घोतक है। अयोध्या जहाँ युद्ध न जीता जा सके वो अयोध्या, तो वही सोच का यहाँ साकार चित्रण हो रहा है।
देखिए,
सुर साम्राज्ञी भारत रत्न श्री लता मंगेशकर जी की वीणा का यहाँ पदार्पण हुआ और भव्य चौराहा बना। वहीं सरयू जी से जो श्री रामलला जी का मार्ग जाता है वहीं पर ये स्थापित हुई और उसी के साथ सोच बदल गई अयोध्या की।
आपने इस छोटी सी क्लिप में अयोध्या का परिवर्तन देख लिया। भाई जैसा सोच होगी, जैसे आप विचार होंगे, जैसे आप दृश्य देखेंगे, वैसी आपकी मानसिकता बनेगी।
बस यही सोच का परिवर्तन है।
ये तो भाई जो मनोवैज्ञानिक हैं, फ्राइड ने भी इस बात को कहा है। भाई थोड़ा अंग्रेज विचारक का नाम ले लें तो हमारा महत्व, हमारे वजन बढ़ जाएगा। फ्राइड ने इस बात को कहा है कि जैसा आप आंखों से देखोगे वैसी आपकी मानसिक स्थिति और आपकी मनोदशा और आपका व्यक्तित्व भी बनेगा। तो पहले आपने अयोध्या की जर्जर स्थिति देखी तो उससे आपका व्यक्तित्व कैसा बना होगा, ये आपने खुद चिंतन कर लिया। और अब आज जो वर्तमान में आप देख रहे हैं उससे आपका भविष्य कैसा बनेगा या आपका व्यक्तित्व, पर्सनालिटी आपकी कैसे बनेगी, ये एक छोटी सी दूसरी क्लिप और है, उसको भी देख लीजिए।
अब मैं अयोध्या से सीधे आपको ले चल रहा हूँ अहमदाबाद, और अहमदाबाद में आपको सूर्य मंदिर सूर्य मंदिर की जो प्राकृतिक छटा है वो आपको दिखा रहा हूँ। आप वास्तव में आपका मन प्रफुल्लित हो जाएगा और आनंद से भर जाएगा जब आप प्रकृति का साकार चित्रण आप देखेंगे और आपको लगेगा कि प्रकृति आह्लादित हो रही है वर्तमान समय पर सकारात्मकता से, पॉजिटिविटी से। ये पॉजिटिविटी ही भारत देखना चाहता है और भारत के नागरिक देखना चाहते हैं। अयोध्या की जो ये आपने आज रमणीकता देखी, मनोरमता देखी, वास्तव में प्रत्येक भारतीय यही चाहता है। भारत का हर वर्ग इन रचनात्मकता से, इन सकारात्मक से खुश है, आनंदित है। अर्थ जगत में तो इतना बड़ा परिवर्तन हो रहा है कि अगर इसी तरह का आयोजन भारत में अगर होते रहें तो भारत की तकदीर ही बदल जाएगी। और भारत वास्तव में जो पहले कहा जाता है कि सोने की चिड़िया था, वो साकार चित्रण हो रहा है आज अहमदाबाद और अयोध्या में जो आप देख रहे हैं अयोध्या की नई स्थिति। देखिए, भगवान श्री रामचरितमानस में बड़ा अच्छा डिस्क्रिप्शन है इस बात का वर्णन कि प्रभु राम जी का जब अवतरण हुआ था सारे भाइयों के साथ, तब पूरी प्रकृति आच्छादित और आनंदित हो गई थी। चारों तरफ नदियां अपने पूर्ण सरोवर पर चल रही थीं, सुंदर वसंत ऋतु स्थायी हो गई थी और चारों तरफ दिव्य देवताओं के जो है विशेष प्राकृतिक छटाएं, प्राकृतिक वनस्पतियां अपने पूर्ण उत्साह पर थीं। वही आज हो रहा है, पूरी भारत भूमि में नहीं, पूरे विश्व में हो रहा है। आप लंदन चले जाएं, आप पेरिस चले जाएं, आप थाईलैंड चले जाएं, आप कंबोडिया चले जाएं, आप जहां जहां आप नज़र डालेंगे प्रभु राम जी की जय जयकार हो रही है। तो ये सब क्या है? ये सब श्री राम लला जी ही करा रहे हैं। राम लला जी ने अपना मुकदमा स्वयं लड़ा और स्वयं ही वो जीते हैं, किसी का इसमें वो नहीं है, और स्वयं ही आज रचनात्मकता के कार हो रहे हैं। नज़र डालेंगे, भ्रमण करेंगे तो आपको राममय ही लगेगा, राममय।
देखिए, आप कहीं भी नज़र डालें, आप भ्रमण करें, आपको आनंद के क्षण ही मिलेंगे और लोग राम भजन में ही आपको एकदम आनंदित मिलेंगे। और देखिए, इसमें ग्रह भी नहीं बचे, जितने भी ग्रह हैं वहाँ भी राममय हो रहा है वातावरण। आज ही लखनऊ के एक महान वैज्ञानिक जो यूथ हैं, उन्होंने नए तारामंडल खोज लिया और जिसका नाम रखा गया है रामगंगा। तो देखिए, सब प्रभु श्री राम जी ही करा रहे हैं और यही भगवान श्री कृष्ण जी ने भी कहा है, किसमें? गीता जी में। क्या कहा है कि हम सब मनुष्य निमित्त मात्र हैं। तो फिर भाई क्यों विरोध हो रहा है, क्यों लोग दुखी हैं कि नहीं नहीं ये फला सज्जन फला महान भाव ही भगवान को विराजमान कर रहे हैं और ऐसा क्यों हो रहा है? अरे ईश्वर ने जिस जिस क्षण वो विराजमान होना होगा उसी क्षण विराजमान होंगे। सबने विरोध करके देख लिया, लेकिन अब जो जो मुहूर्त निकला है वो मुहूर्त भी ईश्वर के द्वारा ईश्वराधीन है और जो निमित्त मात्र व्यक्ति या महानुभाव वहाँ पहुँचेंगे राम जी की सेवा में, वो भी पहले से ही लिखा है। अब इसका उदाहरण कहिए बताएँ श्री रामचरितमानस से। रामचरितमानस में रावण के पुत्र का नाम था मेघनाथ, जिसने इंद्र को जीत लिया था। भाई बहुत बड़ा महारथी था, लेकिन उसको मार कौन सकता था? मार सकते थे सिर्फ श्री राम जी के अनुज लक्ष्मण जी। लक्ष्मण जी के अलावा ना तो मेघनाथ को हनुमान जी मार सकते थे और ना ही स्वयं भगवान श्री राम जी मार सकते थे। तो अब इसी से समझ जाओ भाई, जो भी महानुभाव, जो भी हमारे सज्जन लोग विरोध कर रहे हैं, वो कृपया इसी से समझ लें कि यही यथार्थ है, यही शाश्वत है कि प्रभु ने प्रत्येक व्यक्ति को इस दुनिया में रंग मात्र के लिए भेजा है कि जाओ तुम ये काम करो, उससे वही काम होगा, कोई दूसरा नहीं कर सकता है। यही है राम जी का और श्री रामचरितमानस का असली ज्ञान, जो जन जन को जानना चाहिए। चलिए भाई, आज का ब्लॉग अब यहीं समाप्त करते हैं। नवीन अयोध्या से, ऊर्जावान अयोध्या से, जो समस्त दुनिया को एक नया संदेश देगा। देखिए संदेश क्या है? सनातन लॉजिक का जो ब्रह्म पुराण है वो कहती है, जो महान ज्ञान है और महान संदेश है, वो संदेश है तमसो महाज्योतिर्गमय, मतलब अंधकार से प्रकाश की ओर चलो, असत्य से सत्य की ओर चलो। तो भाई 500 साल का संघर्ष ये इसी बात का घोतक है कि सत्य ही यथार्थ है, सत्य ही शाश्वत है और सत्य ही राम है और सत्य ही ब्रह्म है।
चलिए अब इसी संदेश के साथ अब हमारे चैनल को भी भाई सब्सक्राइब कर लें और मिलने जुलने वालों को तुरंत फॉरवर्ड कर दें और नोटिफिकेशन की बटन भी दबा दें, जिससे हमारे नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाएं और आप इसी तरह आनंद लेते रहें अयोध्या जी का। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you. जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद।